तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में जैसा कि दे रखा है कि एक ट्रेन है जो कि एक पोल को, पोल मतलब खंबा, खंबे को 12 सेकंड में क्रॉस कर रही है। जैसे कि ये खंबा है, इसको ये ट्रेन, ये अगर ट्रेन कर कहते हैं, मतलब मैंने रिप्रेजेंट करने की कोशिश की है, इसे 12 सेकंड लगा रही है क्रॉस करने में। और वही एक ब्रिज है, ब्रिज है, जैसे मान लेते हैं ये एक ब्रिज है हमारा, ठीक है, और उसको यही ट्रेन, यही ट्रेन ब्रिज को जो कि एक सौ, एक सौ सत्तर मीटर की लेंथ का है, इसको क्रॉस करने में, इसको क्रॉस करने में करीब करीब 36 सेकंड लगा रही है। तो फिर स्पीड ऑफ ट्रेन बताना है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में, अ, स्पीड ट्रेन की कांस्टेंट रहेगी, इसको अज्यूम करते हुए इस क्वेश्चन को एक बार आप सॉल्व करिए, कोशिश करिए, और अगर पॉज करके कोशिश करिए, अगर नहीं आ रहा है तो फिर आप वीडियो को रिज्यूम रहने दीजिए, फिर देखिए मैं कैसे सॉल्व करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जैसा कि क्वेश्चन में दे रखा है कि ट्रेन 12 सेकेंड लगा रही है, यहाँ पर चलिए ठीक है, यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, ट्रेन, ट्रेन की जो लेंथ है उसको एक्स मान लेंगे, ठीक है। तो वही ट्रेन यहाँ पे भी क्रॉस कर रही है पूरी ब्रिज को, तो इसकी भी जो लेंथ होगी ट्रेन की, इसको हम लोग यहाँ पे एक्स मान लेंगे, ठीक है। तो फिर ट्रेन जब ब्रिज को क्रॉस करेगी, जब यही ट्रेन ब्रिज को क्रॉस करेगी तो फिर कितना डिस्टेंस लगाएगी, एक्स तो ये रहेगा ही और साथ में ये 170 ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे देखते हैं 170 प्लस एक्स मीटर, ठीक है, इतना लगेगा 170 प्लस एक्स मीटर। अब जैसा कि हम लोग को पता है S is equals to D by T होता है, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, चाल बराबर दूरी बटा समय, ठीक है। तो इसके तहत अगर स्पीड ट्रेन की कांस्टेंट जो यहाँ पे है वही स्पीड यहाँ पर भी है, तो एक दो, एक इसकी इक्वेशन बना लेंगे और एक इसकी इक्वेशन बना लेंगे, और स्पीड बराबर है तो बराबर रख देंगे। बिल्कुल वही काम कर रहे हैं। जैसा कि इसमें हमें पता है कि 12 सेकेंड पोल को क्रॉस करने में लगा रही है, तो डिस्टेंस क्या होगी, डिस्टेंस वही जो ट्रेन की होगी लेंथ एक्स बाई ट्वेल्व, बारह सेकेंड लगा रही है ना, इतना बराबर हो जाएगा हमारा, ये आ जाएगा ये प्लस ये, क्योंकि लेंथ ट्रेन की भी है और ये भी है और स्पीड कांस्टेंट है, तो x plus one seventy by time कितना दे रखा है, छत्तीस सेकेंड। फिर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे यहाँ पे, तो ये हमारा हो जाएगा थ्री एक्स और ये हो जाएगा हमारा टू एक्स बराबर वन सेवेंटी और x is equals to one seventy by two, जो कि आएगा करीब करीब एट्टी फाइव मीटर। ठीक है, ये क्या होगी हमारी लेंथ ऑफ ट्रेन। ठीक है, अब देखते हैं जब हमारी लेंथ ऑफ ट्रेन निकल गई तो स्पीड ऑफ ट्रेन भी निकाल लेंगे, इसमें रख के निकाल लें या फिर इसमें रख के निकाल लें। तो फिर हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, direct speed of train. Speed of train क्या होगी, यहाँ पे जैसे कि दे रखा है कि ये बारह सेकेंड लगा रही है अपनी ही लेंथ को पूरा क्रॉस करने में, पचासी बाई बारह। और याद रखिए ये आपका क्या आ रहा है, मीटर पर सेकेंड में आंसर। लेकिन कई बार होता क्या है कि एग्जाम्स वगैरह में करते क्या है लोग कि किलोमीटर पर आवर में दे देते हैं ऑप्शंस को, तो इसलिए कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, 85 इसको थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे और इसको आवर में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी इंटू सिक्सटी कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे हो जाएगा ये आपका किलोमीटर पर आवर। इसको जब सॉल्व करेंगे, ये दो ये दो इससे गया टू टाइम्स, फिर उसके बाद ये गया, ये आपका आएगा total twenty five point five kilometre per hour, ये हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली बस यही ध्यान में रखना है कि जब आप मतलब ट्रेन को लेके जा रहे हैं, देखिए दो तरह की इक्वेशन बनेगी इस तरह के क्वेश्चंस में। ट्रेन को जब आप लेके जा रहे हैं तो यहाँ ट्रेन की लेंथ तो ऐड होगी ही होगी, अब ब्रिज जो है, ब्रिज इसकी भी लेंथ को ऐड करेंगे, और ये जो पोल है, पोल की चौड़ाई को हम लोग नहीं नेगलेक्ट करके चलेंगे। ठीक है, तो फिर इसको हम लोग इसकी जो लेंथ रहेगी इसको कंसीडर करेंगे, इसको कंसीडर करेंगे, फिर इस क्वेश्चन को इस तरह से सॉल्व, बस एक ही इक्वेशन बना लेंगे। इक्वेशन बनाते ही हमारी एक्स की वैल्यू मतलब ट्रेन की लेंथ, हमें बस ओवरऑल ट्रेन की लेंथ ही पता करनी रहती है इस क्वेश्चन में, मेनली ये रहता है। तो फिर ठीक है, इसी तरह की वीडियोस आगे मिलती रहेंगी आपको मेरे चैनल द्वारा। आप अगर किसी भी competitive exam, for example S S C, C G L, C H S L या फिर एफ कैट, किसी भी comptetive एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you everyone. और इस तरह की वीडियोस, हर टॉपिक जितने भी मतलब इस तरह के comptetive टॉपिक हैं, इससे रिलेटेड वीडियोस मैं इस चैनल पर डालता रहता हूँ। ठीक है, आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।